सोच को अच्छा रखने के लिए चलो मैं छोटे छोटे पांच सात मीठे मधुर आपको मंत्र देता हूं। लोहे को जैसे जंग बर्बाद करती है, ऐसे ही आदमी को उसकी छोटी सोच बर्बाद कर देती है। समझ लो। माना कि समस्याएं हर कदम पर खड़ी है, बोल लो, माना कि समस्याएं हर कदम पर खड़ी है, पर जिंदगी की बाजी वही जीतते हैं जिनकी सोच बड़ी है। समस्याएं तो हर कदम पर खड़ी है। दुनिया में ऐसा कौन है जिसकी जिंदगी में छोटी मोटी कोई समस्या ना हो? कौन है जरा बताओ। जिन जिन को आप भगवान कहते हैं ना, चलो एक एक के जीवन को आ जाओ। किन किन को आप भगवान मानते हैं, नाम बोलो। राम जी भगवान, <laughs> समस्याएं थी कि नहीं? नहीं, आपसे कम की ज्यादा? सीता जी महासती, समस्याएं थी कि नहीं? आपसे कम की ज्यादा? अच्छा, कहते हैं ना सीता जी जन्मी तो मां की कोख नहीं थी, जमीन में से प्रकट होकर आई। आप तो मां की कोख से निकले। और जब और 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 जब शादी हुई तो आपके तो बैंड बजा है ना, बैंड बजे और क्या क्या हुई थी उनका तो शादी हो, मतलब क्या वरमाला डालते के साथ है। अब सोचो क्या गजब का बैंड बजा है? क्या गजब का बैंड बजा होगा, कल्पना कर सकते हैं आप? हैं? हैं? आप तो ससुराल आए तो पता नहीं कितना आपका लाड़ प्यार दुलार सासू माँ ने किया होगा। वहां तो ऐसी सास मिल गई जिसने क्या किया, <laughs> वनवास भिजवा दिया। क्या कभी कल्पना की आपने? जनक नंदिनी, लक्ष्मी का अवतार, कौन? बोलो मुंह से, लक्ष्मी का अवतार। और पत्नी किसकी? सामान्य इंसान की नहीं, भगवान की पत्नी। और कुलवधु सामान्य वंश की नहीं, रघुकुल की वो कुलवधु, रघुकुल की महारानी, भारत के विश्व का सबसे बड़ा जो वंश और कुल माना गया महान वंश, जिसमें राजा दिलीप जैसे लोग पैदा हुए, जिसमें दशरथ जैसे लोग पैदा हुए, जिसमें अज जैसे लोग पैदा हुए, जिसमें रघु जैसे लोग पैदा हुए, जिसमें भगवान श्री राम जैसे महापुरुष पैदा हुए, ऐसे वंश की महारानी गंगल जंगल में खाक छानी, रावण जैसा आतताई उठाकर ले गया, वापस राजमहल में आई तो अग्नि परीक्षा से गुजरना पड़ा। मालूम है, यहीं तक बात खत्म हो जाती तो बात चल जाती। अब बोलो आगे क्या हुआ है?
जनक नंदनी, दुनिया के राजर्षि की बेटी, दुनिया के भगवान की पत्नी, दुनिया के सबसे महान चक्रवर्ती राजा के वंश और कुल की महारानी को अपनी संतानों को जन्म देने के लिए एक ऋषि के आश्रम में जाकर शरण लेनी पड़ी। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, फिर भी किसी की बड़ी सोच क्या होती है, फिर भी मां सीता, भगवती सीता, महाजगत जननी लक्ष्मी का अवतार सीता सदा मुस्कुराते हुए अपने जीवन को जीती रही, क्योंकि उसे पता था जिंदगी में जो कुछ पाता है इंसान अपनी ही बोए हुए बीज का फल पाता है। इसलिए बीजों को बोने में सावधानी रखो, फल तो तुम्हें वही काटने पड़ेंगे जिनका तूने बीज बोया है। अब एक बार सोचो, जितना मां सीता के जीवन में संकट आया, आपके जीवन में दुगुना आया, तीन गुना आया, चार गुना आया, आधा आया, कितना आया? उसके सामने तो कुछ भी नहीं आया है? आपके तो कोई के के ही वे के ही नहीं, आपके तो कोई जंगल वंगल नहीं, कोई रावण वावण मिला नहीं, कोई वनवास जाना पड़ा नहीं। आपके संतानों को जन्म देने के लिए तो फर्स्ट क्लास हॉस्पिटल में आपका है? ऑपरेशन करके पचास हजार का बिल बना के बाहर निकाला गया है ना। तो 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 ये सब चीजें आपके साथ तो नहीं हुई। मैं कहना चाहता हूं, जिनके जीवन में इतने बड़े संकट आए, सत्य पथ मत छोड़ मंजिल दूर है तो क्या हुआ, अरे संकट अगर भरपूर है तो क्या हुआ, सत्य पथ मत छोड़ अगर मंजिल दूर है तो क्या हुआ, संकट भरपूर है तो क्या हुआ, क्योंकि तय मानकर चल, दुनिया के हर धारावाहिक में अंतिम वाक्य तो यही आता है, सत्यमेव जयते। इसलिए तो हम बोलते हैं ना, साच को कभी आंच नहीं है। दुनिया के जितने भगवान आप नाम लेंगे ना, कोई भी व्यक्ति बिना संकटों को झेले भगवान नहीं बना है। इसलिए समस्याएं तो हर कदम पर खड़ी है। जीवन की बाजी वही जीतते हैं जिनकी सोच बड़ी है। भगवान महावीर के कान में किसी ने कीले ठोके, वो शांत रहे, पर जब वैद्य उनका कील निकाल रहा था तो उनकी आंख भर आई, तो वैद्य ने कहा भगवान ये क्या? तो भगवान कहते हैं मेरे मन में आ रहा है, जिस आदमी ने, जिस ग्वाले ने मेरे कान में कीले ठोकी है, मैं तो साधना में था, सहन कर गया, पर बेचारे उसके कभी कर्म का उदय आएगा तो बेचारा वो इस दर्द को कैसे सहन करेगा, उसके उस दर्द को याद करके मेरी आंखें भर आई है। सोच अगर बड़ी है। राम जी वनवास में थे, रावण की मृत्यु हुई, कितना महान वो पल रहा होगा, कितना गौरवमय वो पल रहा होगा, इतिहास का कितना रोमांचकारी वो पल रहा होगा, इतिहास का कितना स्वर्णिम वो पल रहा होगा, जब भगवान श्री राम रावण के शव के सामने पहुंचते हैं तो पहुंचते के साथ ही पहला कर्म करते हैं, अपने कंधे पर रखे हुए उत्तरीय वस्त्र, इसको क्या कहते हैं?
उत्तरीय वस्त्र, इस वस्त्र को उतारते हैं और भगवान पूरा उनका बदन उघाड़ा हो जाता है और उस वस्त्र को ले जाकर किस पर? रावण के शव पर उड़ा देते हैं। पास में खड़े लक्ष्मण और हनुमान और सुग्रीव और विभीषण कहते हैं, भगवान ये क्या? तो भगवान कहते हैं, हर किसी व्यक्ति को अपनी सोच बड़ी रखनी चाहिए। जब तक ये जीवित था तब तक हमारा दुश्मन था, अब ये हमारे लिए सम्मान के काबिल है और इसको पूरे सम्मान के साथ वापस लंका में भिजवाया जाए। ये घटनाएं इंसान को भगवान बनाती है। अरे जब भगवान राम अयोध्या में लौट कर आए, नगर के बाहर उनकी अगवानी के लिए कितने लाखों लाख लोग खड़े थे। भगवान के साथ लक्ष्मण, सीता और कौन कौन बोलो नाम, विभीषण, सुग्रीव, हनुमान, अंगद और नल नील और वो जाम्बवंत। अरे वाह, इशारे में समझ गए सब, सभी लोग आए थे ना। अब सोच सकते हैं उन सबने जब इस घटना को देखा होगा तो उनका दिल कितना रोमांचित, गदगद, आह्लाद से भर गया होगा कि जब राम उतरते हैं किस विमान से, बोलो बोलो बोलो, पुष्पक विमान से जब राम उतरते हैं, उतरते ही लाखों लाख अयोध्यावासी खड़े हैं। किसी व्यक्ति को भगवान बनने के लिए जिंदगी भर साधना नहीं करनी पड़ती, दो पल का कर्म ही आदमी को भगवान बना देता है। सिद्ध बनने के लिए साधना करनी पड़ती है, भगवान बनने के लिए आदमी का दो पल का कर्म उसको भगवान बनाता है। राम पुष्पक विमान से नीचे उतरते हैं, सामने कौशल्या है वो माँ जिसने जन्म दिया, सामने सुमित्रा है वो माँ जिसने अपने लाडले को सेवा में साथ भेजा, और सामने तीसरी है वो माँ कैकेयी जिसने चौदह साल वनवास में जाने की, पिता की अपमृत्यु की, सारा दुखद वातावरण जिसने जन्म दिया। राम एक पल में तुम भगवान बन गए। जब राम पुष्पक विमान से नीचे उतरते हैं, सामने तीनों माताओं को देखते हैं, बिल्कुल किनारे सुबक रही, सिर ढकी हुई और बिल्कुल उदास खड़ी हुई कैकेयी, जिसको पता है मैं मुंह दिखाने के काबिल नहीं हूं, क्योंकि जो कुछ हुआ उस सब का कारण मैं हूं। रघुकुल के ये जो घटनाक्रम घटित हुआ वो कलंकित महिला मैं हूं जिसने रघुकुल में इस तरह की स्थितियां लाकर खड़ी की। लेकिन महान बनते हैं राम, वो एक सेकंड राम को भगवान बना देते हैं। जब वो बड़ी सोच को लेकर, मैंने कहा ना, अच्छा सोचेंगे तो अच्छा और बुरी सोच से बुरा बनेंगे। राम नीचे उतरते हैं, सबसे पहले इधर खड़ी है सुमित्रा, इधर खड़ी है कौशल्या, इधर खड़ी है कैकेयी। हाथ जोड़कर प्रणाम करो भगवान श्री राम को। जब जाते हैं वो सबसे पहले कैकेयी के पास और जाकर घुटने टिका के, घुटने टिका के अपनी उस मां को प्रणाम करते हैं, कैकेयी मां को।
दुनिया में राम को भगवान तब कैकेयी बनाती है और कैकेयी अपने दोनों हाथ आगे बढ़ाकर राम को उठाती है, गले से लगाती है और लगाकर कहती है, राम आज पता लगा लोग तुझे भगवान क्यों कहते हैं, आज पता। ये बड़ा कर्म, ये बड़ी सोच वाला व्यक्ति ये महान कर्म कर सकता है, और नहीं तो इस कैकेयी के कीड़े पड़े हैं। क्या बोलते? अगर आपकी जिंदगी में कोई कैकेयी आ जाती तो आप क्या कहते हैं, हे भगवान मैं मरूं या जीऊं, अपनी एक बार कीड़े, एक बार अक्ल ठिकाने करे, एक बार इसके। ये राम थे भाई, राम, ये राम नहीं, राम की बड़ी सोच थी। दुश्मन के प्रति भी मैत्री के भाव जो व्यक्ति पालते हैं उसी सोच का नाम, बोलो बोलो, बड़ी सोच। सोचो सोचो सोचो। हम्म, जीसस, पता है जीसस को सलीब पर लटकाने में सबसे बड़ी भूमिका किसकी थी? उनके ही शिष्य की थी। दुर्भाग्य से उनको एक ऐसा शिष्य मिल गया जो विद्रोह कर गया और उसी ने जीसस को सलीब पर लटकाने में अपनी भूमिका अदा की। और आपको पता है जीसस भगवान कैसे बने? मैं बताऊं आपको? <laughs> अरे जब उनको सलीब पर लटकाया जा रहा था तो लटकाने से पहले उनकी अंतिम इच्छा पूछी गई। अब याद करो ना कि उनकी अंतिम इच्छा क्या कही गई। तब उन्होंने कहा था, मैं चाहता हूं मेरे उन दोनों शिष्यों को मेरे सामने बुलाया जाए जिन्होंने मेरे साथ विद्रोह किया है, मेरे विपरीत बने हैं और आज सलीब पर लटकने में जिन्होंने भूमिका अदा की है, उन दोनों शिष्यों को बुलाया जाए। वो आने को तैयार नहीं, क्योंकि उनको पता है हम जैसे ही जाएंगे हमें बद्दुआएं मिलेंगी। क्या मिलेगी? हम जैसे ही जाएंगे। जिंदगी में याद रखना, दो चीज हमेशा याद रखना, दुआ को कभी छोड़ना मत और बददुआ कभी लेना मत, क्योंकि दुआ कभी साथ नहीं छोड़ती। बोल लो, बोल लो, दुआ कभी साथ नहीं छोड़ती और बददुआ कभी पीछा नहीं छोड़ती। दुआ कभी साथ नहीं छोड़ती और बददुआ कभी पीछा नहीं छोड़ती। मैं एक ऐसे व्यक्ति के बारे में जानता हूं जो व्यक्ति शिकारी था और उसने एक बार जंगल में एक ऐसी हिरणी का शिकार कर लिया जो गर्भवती थी। उसके बच्चों का जन्म होने ही वाला था और उसने उन बच्चों का, उस हिरणी का शिकार कर लिया। वे बच्चे माँ के पेट से तड़पते हुए बाहर निकल गए। माँ भी मर गई, दोनों बच्चे भी मर गए। पता नहीं कितनी बददुआ देकर वो हिरणी मरी होगी। लेकिन जब उस व्यक्ति का विवाह हुआ, कैसे आपको बताऊं, उसकी पत्नी भी डिलीवरी में थी, लेकिन उसकी पत्नी से ऐसा झगड़ा किसी बात को लेकर हो गया, उसकी पत्नी ने सुसाइड कर लिया, आत्महत्या कर ली। और जब आत्महत्या कर ली तो उससे बाद में पता लगा जब उसका पोस्टमार्टम हुआ कि उसके पेट में भी दो बच्चे, ट्विंस बच्चे थे, उसे पता लग गया बददुआ कभी पीछा नहीं छोड़ती। कभी मैंने हिरणी के दो बच्चों को माँ के पेट में मारा था, आज मेरे ही दो बच्चे मेरी पत्नी के पेट में मरे और पत्नी मरी, इसलिए बददुआ कभी पीछा नहीं छोड़ती है। अगर लेना हो तो दुआ लेना, भूल चूक कर किसी की बददुआ मत लेना। दोनों शिष्यों को बुलाया गया। एक मिनट ले रहा हूं क्योंकि घटना भी एक मिनट की थी, और ये एक मिनट ही जीसस को भगवान बना देगा। केवल एक मिनट। भगवान बनने के लिए एक बड़ी सोच चाहिए। अगर आप जिंदगी भर बड़ी सोच रखें तो अच्छी बात है, न रखें तो दस साल के लिए नियम ले लो, मैं बड़ी सोच रखूंगी, अच्छी सोच। कितना साल? दस साल। लगता है दस साल नहीं नहीं मैं तो रह ही नहीं सकती घटिया सोचे बगैर। एक साल का नियम ले लो भाई, एक साल तक। लगता है नहीं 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 मैं मैं घटिया सोचे बगैर नहीं रहूंगी, अगले शिविर तक का नियम ले लो कि तीन महीना चार महीना मैं बड़ी सो-, अगर आपको लगता है नहीं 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 मुझे तो घटिया सोचना ही पड़ता नहीं तो मेरा खाया पिया हजम नहीं, तो कम से कम एक महीने का नियम ले लो। अगर लगता है नहीं बाप जी एक महीना बहुत होता है, मैं घटिया ना सोचूं मेरे लिए संभव, मैं नेगेटिव ना सोचूं, मैं नकारात्मक काम ना करूं, मैं कैकेयी ना बनूं, मैं शकुनी ना बनूं, मेरे लिए संभव नहीं है। एक दिन का ले लो, एक सप्ताह का ले लो, एक घंटे का ले लो, मेरी बात को याद रखना। अगर आप एक मिनट का भी नियम लेते हैं कि मैं आने वाले एक मिनट के लिए पॉजिटिव रहूंगा, तब भी आप सुख की सांस लेने में सफल हो जाते हैं। कितना नियम? मैं एक मिनट पॉजिटिव रहूंगा, मैं एक मिनट अपनी बहू के साथ पॉजिटिव रहूंगी, तब जब वो नेगेटिव बोलेगी मैं पॉजिटिव रहूंगी। वो एक मिनट ही रिश्तों को मैं मिठास खोल देगा। मैं बता रहा हूं, एक मिनट की बड़ी सोच ने जीसस को भगवान बना दिया। और कहते हैं उन शिष्यों को लाया गया, वे शिष्य हैं, तय है जीसस के मन में आ सकता था भगवान इन दोनों के कीड़े पड़े, इनके कारण मुझे सलीब पे आज इन्होंने मेरी दुर्दशा की है, मैंने इनको पाला पोसा तैयार किया और आज इन्होंने मुझे इस मुकाम पे लाके खड़ा किया। भगवान इन दोनों शिष्यों के क्या डाल कीड़े पड़े, कीड़े। सोचो क्या किया था उन्होंने। तब उन्होंने कहा एक थाली मंगाई जाए। सोचो, सोच सकते हो आप कि कोई व्यक्ति कितना ऊंचा महान व्यवहार कर सकता है। एक थाली मंगाई गई, इतना ही नहीं, कहा थोड़ा सा दूध और पानी मंगाया जाए। रोमांचित हो जाएंगे आप, आह्लाद से भर जाएंगे आप, आत्मविभोर हो जाएंगे आप, श्रद्धा भक्ति से भर जाएंगे आप, और मन आपका गवाही देने लगेगा कि मैं कब तक घटिया और नीची और ओछी और नेगेटिव सोच में जीता रहूंगा। और तब कहते हैं जीसस ने अपने उन दोनों शिष्यों के, जिनके कारण उनको सलीब पे लटकना पड़ रहा था, उनके दोनों शिष्यों के पांवों को दूध और पानी से धोया और अपने लंबे बालों को आगे लेकर आए और आगे लाकर उन दोनों के पांवों को पहुंचा और अपने हाथ ऊपर करके भगवान से कहा, हे ईश्वर इन्हें माफ कर देना, क्योंकि इन्होंने नहीं पता क्या कर दिया है।
मेरे भाई, केवल खुद के नाम के साथ महापुरुष और भगवान लिखने से आदमी भगवान नहीं बनता है। भगवान बनने के लिए इतनी बड़ी सोच का मालिक बनना पड़ता है। इसलिए आज का ये मंत्र अपने जीवन में जोड़ लो। मैं आपको जीवन का छोटा सा मंत्र आपको दे रहा हूं और वो छोटा सा मंत्र है और वह मैं अपनी सोच को हमेशा अच्छी रखूंगा, बढ़िया रखूंगा, पॉजिटिव रखूंगा, सकारात्मक रखूंगा, मीठी रखूंगा, प्यारी रखूंगा। आज हाथ जोड़ के याद कर लो, कोई ऐसा व्यक्ति है आपके जीवन में जिससे आपकी थोड़ी सी दूरी बन गई हो, जिससे आपके जीवन में तनाव आ गया हो, जिससे मानसिक क्लेश पैदा हो गया हो, जिससे मानसिक दूरी पैदा हो गई हो, जिससे मन में नेगेटिविटी आ गई हो, जिसके कारण मन खराब हो गया हो। आज अपने दिल को बड़ा कर लो मेरे भाई। भगवान श्री महावीर कहते हैं, जब तक तू सभी जीवों से क्षमापना करके अपनी मन की दशा को पूर्णतया निर्मल नहीं कर लेगा, तब तक तू जिंदगी भर तक ध्यान करता रहे, तुझे कोई परिणाम नहीं मिलेगा। तेरा पात्र पहले ही गंदगी से भरा है, मैं कितना भी अमृत डाल दूं वो अमृत जाते ही गंदा हो जाएगा। इसलिए अपने मन के पात्र को पहले साफ कर ले। और मैं इसलिए आप लोगों की आत्मा को प्रेरित कर रहा हूं, आप लोगों के मन को प्रेरित कर रहा हूं, अपने अंतर मन को इस बात के लिए तैयार कर लो। मैं आज के बाद मेरा कोई दुश्मन नहीं, मेरे किसी से बोलचाल बंद नहीं, मेरा कोई नेगेटिव नहीं, मेरा कोई नकारात्मक व्यक्ति नहीं, मेरे लेश मात्र नाखून जितनी भी किसी से दूरियां नहीं। मेरी बहू के प्रति भी बहुत प्रेम है, मेरा सास के प्रति भी बहुत प्रेम है, मेरा बच्चों के प्रति, मेरा गुरु के प्रति, मेरा शिष्य के प्रति, मेरा परिजनों के प्रति, मेरे ऑफिस वालों के प्रति, मेरे कर्मचारियों के प्रति, मेरे सेठ के प्रति, मेरे मालिक के प्रति, जहाँ जहाँ भी मैंने मन में गांठ बांध रखी है, उन सारी गांठों को मैं खोलता हूँ, मन को निर्मल करता हूँ, भाव दशा को निर्मल करता हूँ, अपनी सोच को पवित्र बनाता हूँ, क्योंकि बड़ी सोच में, पवित्र सोच में भगवान का बसेरा है। मुझे पता है राम के मंदिर में राम होते हैं, बुद्ध के मंदिर में बुद्ध होते हैं, महावीर के मंदिर में महावीर की मूर्ति होती है। पर मुझे कोई पूछे ये सब एक जगह कहाँ होते हैं? जहाँ आदमी की सोच बड़ी होती है वहाँ सब भगवान होते हैं। जहाँ आदमी का हृदय निर्मल होता है, जहाँ आदमी का मन पवित्र होता है, जहाँ आदमी की भाव दशाएं निर्मल होती है, जहाँ आदमी की सोच मीठी मधुर होती है, जहाँ पर उसकी भाव दशाएं, आभा मंडल, उसके लेश्या मंडल, उसके गुणस्थान निर्मल होते हैं, भगवान का वही बसेरा होता है। तो मैंने आज पहला शब्द दिया है। अब हम संबोधि से जुड़े हुए रोज एक एक शब्द जीने की कला का पाठ पढ़ते रहेंगे, पर आज मैंने पहला शब्द दिया है।
सकारात्मक सोच, भली सोच, अच्छी सोच, पॉजिटिव सोच, बढ़िया सोच, मीठी सोच। क्यों? क्योंकि पांव में पड़ी मोच और दिमाग में घटिया सोच ये आदमी को हमेशा नुकसान नहीं देती है। जैसा सोचेंगे जीवन में वैसा ही बन जाएंगे। अच्छा सोचेंगे तो अच्छा, बुरी सोच से अच्छा सोचेंगे तो अच्छा। ओम ओम ओम।